हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप, मैं संगीता, आज मेरी किचन में आप लोगों का सुवाकत है, मैं आपको रॉल बनाना बताओंगे, कैसे बनाई जाती हैं, ब्रड रॉल, चलिए, हम आपको बताती हैं, और ये खाने में बहुत सुवाद लगती हैं, बहुत टेस्टी लगती हैं और हम आपको बताएंगे, अगर मेरी गुरियों पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब परना, कॉमेंट करना, वेल्कॉन बटन को भी दवाना, चलिए हम आपको बताते हैं, हम दीजे, चार आनुलिये हैं, इनको हम इसमें मेश कर लेंगे, हमने ये प्याज ली है, इसको भी हम इसमें डाल दिंगे, इसमें हमने थोड़ी सी अधरा का पेष्ट बनाया था, इसको भी हम इसमें डाल दिंगे, वो हरी मर्च काटी थी पारिक, इसमें हम इसमें डाल दिंगे, इसमें हमने मटर ली थी, होड़ी सीमें मटर डाल दिंगे ह इसमें हम पुरह साग मसाला डालेंगे आदी चम्मट, आदी चम्मट चाज मसाला, अलका सा काला नमक, थोरा सा काला नमक, नमक स्वादा मिसा, और आदी चम्मट लाविर्स पाउर, और तोड़ा सा हम इसमें हरा दुनिया डालेंगे, और इन सब को हम मिक्स कर लेंगे, यह जो को फ्रेंट्स हमने यह सारे मसाले इसमें मिक्स कर दिये हैं, यह हमने तयार कर दिया है, अब हमने यह चार प्रेट लिए हैं, अब इन हम इनकों साइटों से कार दिंगे, आप चाहो तो कट कर सकती हो, और नहीं करना चाहो तो मत करना, यह दो ही तरीके से बन जाते हैं. क्यों देशाच, पराद बन जाते हैं, आप इसको हम पानी में डालेंगी, जादा देड में डालना है, हलका ही डालना है. अब इसको हम हलके हलके हाथों सो इसको हम इसका सारा पानी ऐसे ऐसे करके निकाल दिया है अब इसमें हम पिष्टा पी भारी दिचेंगे खरके हरके हाथों से इसको हम ऐसे ऐसे करके इसको हम ऐसे बनाएंगे यह जोको फ्रेंड्स हमारा रॉल बन गया है अब हमें ऐसे ही सारे बनाने हैं अब इसमें हम खरके हाथों से उनको छोड़ने हैं यह जब फ्रेंड्स हम देए उसमें डांबी हैं और अब इतने अच्छे लग रहे हैं यह सिखने के बार और बहुत एजी हैं बहुत आसान हैं आप भी अपने घर पर ट्राइ करना आपने बच्चों के लिए बनाना बड़ों के लिए बनाना यह तो सब को पसंद आते हैं खाने में अब हुत बात लगते हैं षी वर टेस्टी बनते हैं और यह तो में अच्छा बना है यह गरनी गूर्य आपको पसंद आए लाइक करना सब्सक्राइब परना पोऽमेंट करना बिल्कम बट्टम को दावाना यह दो को फ्रेंड्स हमारे प्रेट रोल तयार है देखो फॉक से करके देखो बिल्कुल एक दम करारे सुर्पुरे बनी है बिल्कुल एकता है थां थांक्यू बाइबां